माहिला के गोद में ये लड़की सो नहीं रही है बलकि हमेशा के लिए मौद की नीन सो गई है और आरोप ससुराल वालों पर लगा है मृतिका के पिता के मुताबिक उन्होंने अपनी बेटी विनेश की शादी तक्रीबन दो महिने पहले यानि 27 निवेंबर 2022 को अकबरपुर के रहने वाले सतीश के साथ की थी हैसियत के मुताबिक दान दहिज भी दिया था लेकिन बेटी को पहले दिन से परिशान रखा जाता था आरोप है कि विनेश की हत्या की गई है पिता का कहना है कि उनकी बेटी को गला दबा कर मारा गया है मामला बुलंच शहर के डिबाई कोतवाली इलाके का है पिता की तहरीर पर पुलिस ने दहेज हत्या का केस दर्ज किया है और मामले की जाच कर रही है वही मामला सामने आने के बाद से माई के वालों में कहराम मचा है हर कोई यही सोचकर है कि जिस बेटी की शादी दो महिने पहले की थी अब उसके लाश उठानी पड़ रही है वाकि एक माबाप के लिए इससे बड़ा सदमा भला क्या होगा ब्यूरो रिपोर्ट नवदीब टुडे